नमस्कार, NEWSYUG में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ पूजा प्रथम। सोजत रोड कस्बे में एक बार फिर अज्ञात चोरों द्वारा एक ही रात में 3 ज्वेलर्स की दुकानों और एक फैंसी की दुकान से शटर ऊपर कर लाखों रुपए के सोने चांदी के जेवरात लेकर हुए फरार। जानकारी के अनुसार सोजत रोड कस्बे के सुभाष मार्ग पर स्थित वीरा ज्वेलर्स की दुकान के जैक लगाकर शटर ऊपर कर शोरूम से करीब 21 किलो चांदी के बने आभूषण, 7 ग्राम सोना और 1200 रुपए नकदी लेकर हुए फरार। वहीं फुलाद रोड पर स्थित आई माता ज्वेलर्स का शटर ऊपर कर करीब 5 किलो चांदी के आइटम्स और 50 ग्राम सोना और 12,000 रुपए की नकदी चुरा कर ले गए। इसी प्रकार चोरों ने माताजी ज्वेलर्स की दुकान का शटर ऊपर कर अज्ञात चोरों ने अंदर रखी तिजोरी तोड़ने की कोशिश की, लेकिन तिजोरी के नहीं टूटने पर चोरों के हाथ कुछ भी नहीं लगा। इसी तरह चोरों ने लक्ष्मी फैंसी स्टोर को ज्वेलरी की दुकान समझकर शटर ऊपर कर अंदर घुसे, मगर इस दुकान से एक भी रुपए चोरी नहीं हुआ है। जिसके बाद घटना की सूचना police को दी गई। सूचना पाकर सोजत police उपाधीक्षक चंदन सिंह महेचा, सोजत रोड थाना अधिकारी सीमा जाखड़ मौके पर पहुंचे और घटना स्थल का मौका मुआयना किया। वहीं निरंतर हो रही चोरियों से व्यापारियों में आक्रोश फैल गया और व्यापारियों ने बाजार बंद कर थाने पहुंचे और police की उदासीनता के प्रति कड़ी नाराजगी जताई। वहीं police उपाधीक्षक चंदन सिंह महेचा को कस्बे में लगातार हो रही चोरियों का पर्दाफाश करने की मांग की गई है। वहीं police ने व्यापारियों से समझाइश कर दुकानें खोलने और चोरों को पकड़ने का आश्वासन दिया गया है। वहीं ज्वेलर्स दुकानदारों ने police थाने में चोरियों का मामला दर्ज करवाया है। police ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। वहीं police ने आसपास लगे सीसीटीवी कैमरों के फुटेज भी देखे हैं। फिलहाल के लिए समाचारों में इतना ही। बाकी खबरों के अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए खबरों का युग NEWSYUG.